नमस्कार दोस्तों, study with team Banaras YouTube channel में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग ईवीएस का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है चांगपा। तो चांगपा लोग कौन होते हैं, ये किस तरीके से अपना जीवन यापन करते हैं, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। और साथ ही हम लोग देखेंगे कि इनके द्वारा बनाए जाने वाला मशहूर पश्मीना शाल, इसकी क्या खासियत होती है, यह भी देखेंगे। और लास्ट में हम लोग सीटेट में पूछे हुए इससे रिलेटेड जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है उसे भी देखेंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए अब हम लोग देख लेते हैं कि चांगपा लोग होते कौन हैं। तो अगर बात की जाए चांगपा की, तो यह लेह लद्दाख एरिया में रहने वाले घुमंतु लोग हैं और ये अपने साथ जो जानवर होते हैं जैसे भेड़ और बकरियां को लेकर के घूमते रहते हैं। जहाँ पर भी इन्हें हरियाली दिख जाती है वहीं पर अपना टेंट लगा लेते हैं और रहने लगते हैं। और जब वहाँ की हरियाली खत्म होती है तो ये आगे बढ़ जाते हैं। और इन्हीं के द्वारा एक विशेष प्रकार की बकरियां पाली ली जाती हैं जिससे ऊन बनता है और उसी ऊन से विश्व प्रसिद्ध जो पश्मीना शाल है वो बनाया जाता है। अभी इसके बारे में हम लोग आगे देखेंगे, आपको हमने स्लाइड में दिखाया ही था। जो नेचर होता है, देखिए जो प्रकृति है वो सबका ख्याल रखती है। तो देखिए जो जितना ज़्यादा ऊंचाई पर, जितना ज़्यादा ठंड में रहता है तो उसकी बनावट उसी प्रकार की होती है। तो जो इतनी ऊंचाई पर ठंड में जो बकरियां रहती हैं तो क्या होता है, उनके बहुत ज़्यादा बाल उगाते हैं और उन बालों का काम क्या होता है, इन्हें ठंड से बचाना। अब चूंकि देखिए जो चांगपा लोग होते हैं ये हमेशा घूमते रहते हैं तो अपना घर तो परमानेंट बना नहीं सकते, इसलिए क्या करते हैं, अपना टेंट लगाते हैं। और इनका जो टेंट होता है उसे किस नाम से जाना जाता है, तो उसे रेबो नाम से जाना जाता है। और ये जो रेबो का डिजाइन है, जो टेंट का डिजाइन देख रहे हैं, वह एक हज़ार साल से भी ज़्यादा पुराना है। तो ये भी देखिए सीटेट में एक बार पूछ लिया था कि जो टेंट का इनका डिजाइन होता है वो कितने साल पुराना है, तो अगर पूछे तो एक हज़ार साल से भी ज़्यादा पुराना है। अब देखिए इनके रहने के लिए तो जगह हो गया जिसे रेबो कहा जाता है। अब इनके साथ जो भेड़ बकरियां या इनके जानवर रहते हैं तो उनके लिए भी ये क्या करते हैं, दीवार बनाते हैं। और दीवार किससे बनता है, पत्थर और चट्टान, जो भी जैसे पहाड़ी एरिया है तो वहाँ से पत्थर और चट्टान ले लेते हैं और दीवार बना करके रहने के लिए जगह बना देते हैं। और इनके जगह को क्या कहा जाता है, तो इसे लेखा कहा जाता है। अगर पूछे कि जो चांगपा लोग हैं उनके रहने के लिए जो जगह होता है उसे क्या कहते हैं, जो इनका टेंट होता है तो उसे रेबो कहते हैं। और जो इनके जानवर के लिए क्या होता है तो उसे लेखा कहा जाता है। अब देखिए चांगपा भाषा में जो चांगथांग का क्या मतलब है अगर पूछते तो इसका ऐसा मतलब है कि ऐसी जगह जहां पर बहुत कम लोग रहते हैं। जैसे देखिए इनकी जनसंख्या लगभग पाँच हजार के लगभग है, तो जो चांगपा लोग हैं इनकी जनसंख्या क्या है, बहुत कम है, लेकिन एरिया तो ज्यादा है। तो इस एरिया को क्या कहेंगे, तो इस एरिया को चांगथांग कहेंगे। क्यों? क्योंकि ऐसा जगह जहां पर बहुत कम लोग रहते हैं। और किस भाषा में, तो चांगपा भाषा में। अब चलिए हम लोग देख लेते हैं कि जो मशहूर पश्मीना शाल है जो कि बकरियों से बनाया जाता है, जो बकरियों की ऊन होती है उससे बनाया जाता है, तो इसकी गर्मी की अगर बात करें तो जितना छह स्वेटर गर्मी देता है उतना ही एक साल अकेले ही आपको गर्मी दे देगा।
और लेकिन इसकी मोटाई की अगर बात की जाए तो ऐसा नहीं है कि अगर छह स्वेटर की गर्मी आपको दे रहा है तो ये बहुत ज़्यादा मोटा होगा, एक नॉर्मल पतला सा ही होता है, लेकिन जो गर्मी बहुत ज़्यादा देता है। और जिस ऊंचाई पर चांगपा लोग रहते हैं, लगभग 5000 मीटर की ऊंचाई है, तो यहाँ का तापमान क्या होता है, जीरो डिग्री से भी नीचे, मतलब लगभग माइनस चालीस डिग्री तक भी वहाँ का जो टेम्परेचर है चला जाता है, लेकिन उसके बाद भी वहाँ के लोग सर्वाइव कर जाते हैं। अगर बात किया जाए जो बकरियों के बाल हैं, तो उनकी बाल की अगर मोटाई की बात की जाए तो उनका छह बाल ले लीजिए और अपने सर का एक बाल ले लीजिए, तो दोनों की मोटाई बराबर होगी। तो आप समझ सकते हैं कि कितना पतला बाल होता है वहाँ की बकरियों का। तो जो साल है उसको बनाने के लिए बुनकर लगते हैं, कोई मशीन नहीं लगता है। और एक बुनकर एक साल को बनाने के लिए लगभग साढ़े दस दिन का समय लग जाता है एक साल को बुनने के लिए। ये बकरी है, इसी का जो बाल है इसी से ऊन बनता है। देख रहे बहुत काफी पतला है इसका जो बाल है। अब देख लेते हैं चलिए इसके बाद हम लोग कि लेह लद्दाख का लोकेशन कहाँ पर है, तो थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं लेह लद्दाख का एरिया यहाँ पर है। तो चलिए अब हम लोग previous year question को देख लेते हैं। यह क्वेश्चन नवंबर 2012 में पूछा था कि एक पश्मीना शाल लगभग कितने स्वेटरों के बराबर गर्मी देता है तथा एक साधारण पश्मीना शाल को बुनने में लगभग कितने घंटे का समय लगता है। पहला ऑप्शन है दस स्वेटर 200 घंटे, दूसरा ऑप्शन है छह स्वेटर 250 घंटे, तीसरा ऑप्शन है छह स्वेटर और 200 घंटे, और चौथा ऑप्शन है दस स्वेटर तथा 250 घंटे। तो देखिए हमने देखा ही था कि लगभग छह स्वेटरों के बराबर इसमें क्या होता है, गर्मी होता है। और घंटे की बात की जाए तो एक बुनकर लगभग 250 घंटे की जब बुनाई करता है तब जाकर के एक साधारण पश्मीना शाल तैयार होता है। इस हिसाब से जो दूसरा वाला ऑप्शन है कि छह स्वेटर और 250 घंटे। इसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। यह तीन जनवरी 2022 में पूछा था कि पश्मीना ऊन किस जानवर से बनता है, तो हमने देखा ही था कि बकरी से बनता है। तीसरा वाला ऑप्शन सही हो गया। इसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सत्रह जनवरी 2022 में पूछा था कि चांगपा आदिवासी लोग जो पर्वतों पर रहते हैं ये बड़े तिकोने आकृति के टेंटों का उपयोग रहने के लिए करते हैं जो उन्हें अत्यधिक ठंड से बचाते हैं। इन टेंटों का डिजाइन है एक हजार वर्ष से भी पुराना, लगभग 800 वर्ष पुराना, 100 वर्ष पुराना या फिर अत्यंत आधुनिक। तो हमने देखा ही था कि 1000 वर्ष से भी पुराना है, यानी पहला वाला ऑप्शन हो गया। इसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यह 11 जनवरी 2022 में पूछा था कि हमारे देश के किस भाग में लोगों के रहने के लिए बड़े तिकोने टेंट जिसे कि रेबो कहते हैं और जानवरों के रहने का स्थान जिसे लेखा कहा जाता है, ये कहाँ पर है? ऑप्शन क्या दिया है? अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, जम्मू कश्मीर या फिर लेह लद्दाख। तो हमने देखा ही था कि यह लेह लद्दाख की बात हो रही है। तो देखिए क्वेश्चन यहाँ से तो ऐसे पूछ लिया कि किस जगह पर है, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन यह भी पूछ सकता है कि लेह लद्दाख में जो लोग टेंट में रहते हैं या फिर चांगपा लोग जो टेंट में रहते हैं उसे किस नाम से जाना जाता है, तो उसे रेबो नाम से जाना जाता है। और जो जानवरों को रहने का स्थान है उसे किस नाम से जाना जाता है, तो उसे लेखा नाम से जाना जाता है। अब चलिए नेक्स्ट सेगमेंट में हम लोग आ गए हैं। Question Of The Day 6 जनवरी 2022 में पूछ लिया था कि ऐसा नाच जिसमें जमीन पर बांस की डंडी लेकर दो दो लोगों की जोड़ी आमने सामने बैठती है। ढोल की ताल पर डंडियों को जमीन पर पीटते हैं तथा ताल के अनुसार डंडियों के बीच लोग एक कतार में खड़े होकर कूदते हैं और नाचते हैं। इस नाच का नाम तथा उस राज्य का नाम बताइए। तो ऑप्शन क्या है? तोरंग मिजोरम, दूसरा क्या दिया? कुडुक झारखंड, तीसरा चेराव मिजोरम, या फिर चौथा झूम और झारखंड। तो इससे रिलेटेड हमने एक वीडियो भी बनाया है, अगर आपने उसे नहीं देखा है तो उसे देख लीजिएगा, उसमें हमने डिटेल में बताया हुआ है। तो अगर आपको इसका सही उत्तर पता है तो नीचे कमेंट करिएगा, और आपको यह वीडियो अगर पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।